Hello friends, this is Aman Parmar from V Point Visa Consultant. Greetings of the day. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे canada Study Visa के लिए, क्योंकि डेली बेसिस पे बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन आते हैं, सर हमें किस कोर्स में एडमिशन लेना चाहिए? क्योंकि canada Study Visa में अगर आपका अच्छा प्रोफाइल भी है और आपने इरेलीवेंट कोर्स चूज कर लिया है तो आपके Visa के चांसेस कम हो सकते हैं। और दूसरी साइड अगर आपका वीक या एवरेज प्रोफाइल भी है और आपने एक अच्छा यानी कि रेलेवेंट कोर्स चूज किया तो आपके Visa के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ सकते हैं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे COMMERCE STUDENTS के लिए जिन्होंने बैचलर ऑफ COMMERCE किया है इंडिया में और वो canada में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनके लिए क्या-क्या कोर्स में ऑप्शंस हैं। बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन होता है, इसीलिए हर सब्जेक्ट के रिलेटेड हमारी वीडियोस आ रही हैं। आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए उन सभी स्टूडेंट्स के साथ जिन्होंने COMMERCE किया हुआ है या जो आने वाले दिनों में canada Study Visa में अपना फाइल लॉन्च करना चाहते हैं। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सबसे पहले हम बात करेंगे जो फर्स्ट कोर्स है, अगर आप डिप्लोमा इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में जाना चाहते हो, ये सभी पीजी कोर्सेज हैं या मास्टर डिग्रीज हैं, क्योंकि बैचलर ऑफ COMMERCE के बाद के जो कोर्सेज हैं तो आपके लिए बहुत सारे स्पेशलाइजेशन कोर्स मिल जाते हैं। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के बाद आप मार्केटिंग में जा सकते हो, फाइनेंस में जा सकते हो, एचआर में जा सकते हो, अकाउंटिंग, मैनेजमेंट, एडवर्टाइजिंग, मतलब बहुत सारे कोर्सेज मिल जाते हैं। जिस भी फील्ड में आपका इंटरेस्ट है आप उसी फील्ड का कोर्स चूज कर सकते हो। सेकंड जो आपके लिए ऑप्शन रहता है, सेकंड ऑप्शन में आपके लिए सप्लाई चेन मैनेजमेंट का कोर्स आता है। ये भी कोर्स बहुत डिमांड में है, इसके साथ आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में भी जा सकते हो। थर्ड में आपका इकोनॉमिक्स के रिलेटेड जो कोर्स होते हैं आप उसमें भी एडमिशन ले सकते हो। फोर्थ में आपके लिए अकाउंट्स में अगर आपका इंटरेस्ट है तो प्रोफेशनल अकाउंटिंग हो गया, अकाउंट एंड फाइनेंस हो गया, तो ऐसे कोर्स आप ले सकते हो। एमबीए अगर आप मास्टर डिग्री करना चाहते हो, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, तो भी आपके लिए ऑप्शन रहता है। इसके बाद और इसके बाद जो सिक्स्थ नंबर कोर्स है वो है ग्लोबल बिजनेस मैनेजमेंट, जीबीएम भी हम इसको बोलते हैं। और सेवंथ में है इंटरनेशनल बिजनेस मैनेजमेंट, आईबीएम। जीबीएम और आईबीएम भी बहुत डिमांड में है। अगर आपका इंटरेस्ट है ग्लोबली या इंटरनेशनल बिजनेस करने का तो आप दोनों में से कोई भी कोर्स चूज कर सकते हैं। एट्थ में हमारे पास है मार्केटिंग मैनेजमेंट और नाइन्थ में एडवर्टाइजिंग एंड मार्केटिंग मैनेजमेंट। इसका भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है और इसका स्कोप भी आने वाले दिनों में बहुत अच्छा आपको देखने को मिलेगा। और लास्ट में जो कोर्स है एंटरप्रेन्योरशिप, अगर आप खुद का बिजनेस करना चाहते हो, वो पूरी स्किल सीखना चाहते हो, तो आप इस कोर्स में भी एडमिशन ले सकते हो। ये ऐसे 10 कोर्स हैं जहां पर आप अगर आपने बैचलर ऑफ COMMERCE इंडिया से या आउटसाइड canada किया हुआ है और आप canada में अपना Visa लेना चाहते हो तो इन 10 के 10 कोर्सेज में से किसी में भी एडमिशन ले सकते हो, जहां पर आपके Visa के चांसेस बहुत अच्छे रहेंगे और आने वाले दिनों में आपको करियर में भी इसका बहुत बड़ा बेनिफिट मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करेंगे। अगर कोई भी बच्चा हमारे साथ अपनी फाइल प्रोसेस करना चाहता है तो नीचे दिए गए नंबर पे हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकता है। अगर आपको किसी भी तरह की हेल्प चाहिए और आपकी फाइल किसी और से आपने प्रोसेस करवाई है तो भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी टीम से हेल्प ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी और आप हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब जरूर करेंगे। Thank you so much.